Hello friends, welcome to science magnet. दोस्तों कैसे हैं आप लोग सभी? I hope सभी बहुत अच्छे हैं, शानदार हैं, जानदार हैं। तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Lens से इमेज कैसे बनती है। आप लोगों को पता है एग्जाम में कई बार क्वेश्चन आता है कि Lens में आपने ऑब्जेक्ट को यानी वस्तु को यहां पर रखा, बताइए इसकी इमेज कैसी बनेगी, रियल बनेगी या वर्चुअल बनेगी, छोटी बनेगी बड़ी बनेगी। तो आप लोग, हम लोग जनरली रटते हैं कि यार इसको ऑब्जेक्ट को यहां पर रखोगे तो इमेज छोटी, यहां पर रखोगे तो बड़ी। तो आप लोगों को रटने की जरूरत नहीं है, इसको बिल्कुल ray diagram से हम लोग समझेंगे, ठीक है। चलिए सेशन स्टार्ट करते हैं। तो पहले मैं आप लोगों को Lens के बारे में बताता हूं। Lens आप लोगों को पता है दो टाइप के होते हैं, एक होता है आपका Convex Lens जिसे हिंदी में उत्तल बोलते हैं, एक होता है कॉनकेव जिसे हिंदी में अवतल बोलते हैं। अब देखिए इन दोनों में डिफरेंस क्या होता है। Convex Lens के पास में जो लाइट रेज आती है ना, ये इसको क्या कर देता है, कन्वर्ज कर रहा है, इसीलिए हम लोग इसको कन्वर्जिंग Lens भी बोलते हैं। जबकि कॉनकेव अवतल में देख रहे हो जब लाइट रेज आ रही है ये इसको डाइवर्ज कर रहा है, इसीलिए हम लोग इसको डाइवर्जिंग Lens भी बोलते हैं। इन दोनों में डिफरेंस और कैसे समझ सकते हैं, ये देखो बीच में से मोटा है, किनारों से पतला है, जबकि कॉनकेव जो है ना वो बीच में से पतला है, किनारों से मोटा है, ठीक है। चलिए तो अब आप Convex Lens, Concave Lens, इससे इमेज कैसे बनेगी ये तभी समझ पाओगे जब आप लोगों को इनके टर्म्स पता होगा, है ना, फोकस वगैरह ये तो पता होना चाहिए ना। तो मैंने, मैं आप लोगों को कुछ टर्म्स बता देता हूं जो आप लोगों के Lens में यूज होते हैं। चलिए पहले हम लोग बात करते हैं Convex Lens यानी उत्तल Lens की। देखिए कोई भी Lens हो, इसका जो बिल्कुल मिड पॉइंट होता है ना, इसे हम लोग बोलते हैं ऑप्टिकल सेंटर और हिंदी में इसे बोलते हैं प्रकाशीय केंद्र। समझ में आ गई बात को, ठीक है। एक हॉरिजॉन्टल लाइन, एक हॉरिजॉन्टल लाइन जो इस ऑप्टिकल सेंटर से निकलती है इसे आप लोग बोलते हैं प्रिंसिपल एक्सिस और हिंदी में आप लोग इसे बोलते हैं मुख्य अक्ष। समझ में आ गई? एक चीज आप लोग ध्यान रखिएगा, जब भी कोई लाइट रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल यानी मुख्य अक्ष के समांतर आएगी, जैसे मान लो ये वाली है, ये वाली है, ये वाली है, भैया ये प्रिंसिपल एक्सिस है, इसके पैरेलल ही तो आ रही है, आ रही है ना, पैरेलल तो आ रही है। तो जब भी कोई लाइट रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल में आती है ना, तो Convex Lens इन्हें कन्वर्ज करता है और कन्वर्ज करके सारी की सारी लाइट रे जिस पॉइंट से होके गुजरती है उसी पॉइंट को बोलते हैं फोकस। या सारी की सारी लाइट रे जिस पॉइंट पर मिलती है उसे ही आप लोग बोलते हैं फोकस। ओके, समझ में आ गई, क्लियर? तो I hope आपको समझ में आ गया होगा फोकस क्या होता है, प्रिंसिपल एक्सिस क्या होता है, ऑप्टिकल सेंटर क्या होता है। ओके ठीक है, चलिए अब बात करते हैं Concave Lens की। तो यहां पर भी Lens का जो मिड पॉइंट होगा उसे आप लोग ऑप्टिकल सेंटर बोलेंगे। एक हॉरिजॉन्टल लाइन जो प्रिंस ये ऑप्टिकल सेंटर से होती हुई गुजरे इसको बोलेंगे आप लोग प्रिंसिपल एक्सिस, हिंदी में मुख्य अक्ष। अब देखिए Concave Lens क्या करता है, लाइट रे को डाइवर्स करता है। तो जब भी कोई लाइट रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आएगी, जैसे मान लो ये वाली लाइट रे आ रही है, ये वाली लाइट रे आ रही है, ठीक है, तो Concave Lens क्या करता है, इन्हें डाइवर्स करता है।
तो ये जो आप लोगों की लाइट रे है, ये वाली, ये वाली, ये वाली, जब आप लोग इनको पीछे की ओर एक्सटेंड करोगे ना, तो जिस पॉइंट पर ये मिलती हुई नजर आएगी उसे ही, उसी पॉइंट को आप लोग क्या बोलते हैं, फोकस बोलते हैं। उसी पॉइंट को आप लोग क्या बोलते हैं, फोकस बोलते हैं। आई होप ये सारी चीजें क्लियर है। अब टर्मिनोलॉजी समझ में आ गई। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे Convex Lens से इमेज कैसे बनती है, लेकिन इसके लिए पहले आप लोगों को कुछ रूल्स पता होना चाहिए। रूल्स क्या है, देखो ये आपका Convex Lens है, इसका मिड पॉइंट है, इसे आपको पता है ऑप्टिकल सेंटर, प्रकाशीय केंद्र बोलते हैं। ये क्या हो जाएगा, प्रिंसिपल एक्सिस यानी मुख्य अक्ष हो जाएगा। ठीक, अभी मैंने आप लोगों को फोकस के बारे में बताया था ना कि अगर किसी Convex Lens में लाइट रे ऐसे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आती है तो जिस पॉइंट पे, पे मिलती है ये, उसे फोकस बोलते हैं। तो आप मुझे बताइए, अगर लाइट रे यहां से आ गई तो इधर मिलेगी, तो ये वाला फोकस बनेगा। तो किसी भी Lens में दो फोकस होते हैं, एक इस साइड एक इस साइड। चलिए इस साइड वाले फोकस को मैंने बोल दिया F1 और इस साइड वाले फोकस को मैंने बोल दिया F2। कोई दिक्कत है क्या? या सिंपली आप लोग इसको भी F बोल दो, इसको भी F बोल दो, कोई दिक्कत नहीं है। दोस्तों ऑप्टिकल सेंटर से जितनी डिस्टेंस पे ये आपका F1 है उससे डबल डिस्टेंस पे एक पॉइंट लिया जिसको मैंने 2F1 नाम दे दिया। सेम यहां पर भी F2 जितनी डिस्टेंस पे है उससे डबल डिस्टेंस पे पॉइंट लिया, इसको 2F2 नाम दे दिया। क्लियर है क्या? तो चलिए अब हम लोग पहला रूल समझते हैं। रूल आप लोगों का क्या होता है कि जब भी कोई लाइट रे प्रिंसिपल एक्सिस यानी मुख्य अक्ष के समांतर आएगी ना, जैसे मान लो ये कोई लाइट रे है, ये प्रिंसिपल एक्सिस है ना, इसके जस्ट पैरेलल आ रही ना, तो जब भी कोई लाइट रे प्रिंसिपल एक्सिस मुख्य अक्ष से समांतर आएगी, कहां से होके गुजरेगी, फोकस से होके गुजरेगी। ये पहला नियम है। जब भी कोई लाइट रे मुख्य अक्ष के समांतर आएगी ना तो कहां से होके गुजरेगी, फोकस से होके गुजरेगी। ये पहला नियम है, ठीक है। चलिए दूसरा नियम आप लोगों को क्या बोलता है, दूसरा नियम यह बोलता है जब भी कोई लाइट रे फोकस से होती हुई आती है, जब भी कोई लाइट रे फोकस से होती हुई आएगी ना तो फिर कैसे जाएगी, प्रिंसिपल एक्सिस मुख्य अक्ष के समांतर जाएगी। जैसे मान लो अगर कोई लाइट रे फोकस से होती हुई आ रही है ना, फोकस से होती हुई आ रही है, तो Lens से गुजरने के बाद में ये मुख्य अक्ष के समांतर हो जाएगी। ये रूल नंबर टू है, ठीक है। रूल नंबर थ्री क्या बोलता है, अगर कोई लाइट रे ऑप्टिकल सेंटर से गुजरेगी ना, अगर कोई लाइट रे ऑप्टिकल सेंटर से गुजरेगी उसमें कोई भी डेविएशन नहीं होगा, सीधे सीधे निकल जाएगी। अगर कोई लाइट रे ऑप्टिकल सेंटर से होकर गुजरेगी तो उसमें कोई भी डेविएशन नहीं होगा, सीधे सीधे निकल जाएगी। अगर कोई लाइट रे ऑप्टिकल सेंटर से होती हुई आएगी उसमें कोई भी डेविएशन नहीं होगा, सीधे सीधे वो निकल जाएगी। तो ये कुछ रूल आपको समझ में आ गए। Convex Lens से, उत्तल Lens से लाइट रे गुजरती है तो कैसे कैसे चीजें उसके साथ में हो सकती है। चलिए अब हम लोग बात करेंगे इमेज कैसे बनेगी किसी ऑब्जेक्ट की। तो जैसे फॉर एग्जांपल आप लोगों को देखना है कि Convex Lens के सामने किसी ऑब्जेक्ट, किसी वस्तु को रखने पर उसका इमेज कैसा बनेगा। आप लोगों को क्या करना है, कुछ भी नहीं करना, कोई दो लाइट रे निकाल दो उस वस्तु से, उस ऑब्जेक्ट से कोई भी दो लाइट रे निकाल दो। जैसे मान लो एक यहां पर निकाली, एक यहां पर निकाली, तो Lens से गुजरने के बाद में आपको पता ना Lens से अपवर्तन होता है, रिफ्रैक्शन, तो Lens से अपवर्तन होने के बाद में ये किरणें जहां पर मिले ना वहां पर इमेज बन जाएगी। जैसे आप लोग देख रहे हो कहां पर मिल रही है, यहां इस जगह मिल रही है, तो इमेज यहां पर बन जाएगी।
तो बस इमेज आप लोगों को कैसे देखनी है, किसी भी ऑब्जेक्ट की इमेज कहां पर बनेगी, इसके लिए क्या रूल है, आप लोग उस ऑब्जेक्ट से कोई भी दो लाइट रे निकाल दो, प्रकाश किरणें निकाल दो, Lens से अपवर्तन के बाद में जहां पर मिले या मिलती हुई प्रतीत हो वहां पर इमेज बनेगी। सर समझ में नहीं आया, नहीं आया ना, अभी देखो सब समझ में आ जाएगा। चलो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता रहा हूं उत्तल Lens के द्वारा प्रतिबिंब बनना, ठीक है। तो एक एक केस हम लोग देखेंगे। तो ये रहा आपका Convex Lens. आपने ऑब्जेक्ट को, वस्तु को कहां पर रखा है, जल्दी से देखिए। ऑब्जेक्ट इज एट इंफिनिटी, वस्तु को रखा है आपने अनंत पे, बहुत दूर रखा है, बहुत दूर रखा है, बहुत दूर रखा है। चलिए यार रख लेते हैं, बहुत दूर रख लेते हैं वस्तु को। ये रही आप लोगों की वस्तु, बहुत दूर रख दी, मान लो बहुत दूर है ना, बहुत दूर अनंत पे रखी है। तो एक चीज आप लोग ध्यान रखिएगा, जब भी कोई बहुत दूर वस्तु है होती है ना, तो उससे आने वाली प्रकाश किरणें क्या आती है, पैरेलल आती है, क्योंकि बहुत दूर है वो प्रकाश किरणें आप लोगों को पैरेलल आती हुई नजर आएगी, ठीक है। तो मान लो ये एक प्रकाश किरण ये आई इससे, ये पहली प्रकाश की किरण आई, ये इससे दूसरी प्रकाश की किरण आई। आप लोग मुझे बताइए प्रकाश की किरण कहां से होके गुजरेगी? तो अभी अभी आप लोगों ने देखा है जब भी मुख्य अक्ष के समांतर आती है ना, तो अपवर्तन के बाद में कहां से होके गुजरती है, फोकस से होके गुजरती है। तो ये भी फोकस से होके गुजरेगी, ये भी फोकस से होके गुजरेगी। आप मुझे बताइए ये दोनों किरणें कहां पर मिल रही है, फोकस पर मिल रही है ना। F2 बोल दीजिए, सिंपली फोकस बोल दीजिए, फोकस पर मिल रही है ना। तो इमेज कहां पर बनेगी, फोकस पर बनेगी। क्या ये और ये सही में मिल रही है क्या, रियल में मिल रही है क्या? बिल्कुल सर रियल में मिल रही है। तो इमेज कैसी बनेगी, रियल बनेगी। चलो एक एक चीज बताओ, चलो मुझे बताओ लोकेशन बताओ, इमेज बनेगी कहां पर? तो आप लोग बोलेंगे सर फोकस पर बनेगी। कहां पर बनेगी, फोकस पर बनेगी। क्या बोलेंगे आप लोग, फोकस पर बनेगी, ठीक है। चलिए इसकी नेचर बताओ, रियल रियल में रियल इमेज बन रही है क्या वास्तविक? बिल्कुल सर रियल इमेज बन रही है, रियल यानी वास्तविक। क्लियर है क्या, समझ में आ गई? इसकी साइज बताओ। तो देखो ऑब्जेक्ट मेरा इतना बड़ा था, इमेज बस इससे चिन्नू सी बन रही है, पॉइंट साइज बन रही है, ठीक है, पॉइंट साइज बन रही है, हाईली डिमिनिश्ड, बहुत छोटी, बहुत छोटी, बहुत छोटी। एक चीज आप लोग ध्यान रखिएगा जीवन में, रियल इमेज हमेशा इन्वर्टेड होती है, वास्तविक प्रतिबिंब हमेशा उल्टा होता है। अभी यहां पर आप लोग उल्टा सीधा दिखेगा नहीं, क्योंकि इतनी चिन्नू सी इमेज है, इतनी चुन्नी सी है आपको, चिन्नू सी आपको दिखेगी नहीं, बट फिर भी आप लोग लिख लो रियल इमेज हमेशा क्या होती है, इन्वर्टेड होती है, उल्टी होती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट केस में आप लोगों को समझ में आ जाएगा। चलो केस नंबर टू लेते हैं। इस बार आपने ऑब्जेक्ट को कहां पर रखा है, इंफिनिटी पे नहीं रखा, बहुत दूर नहीं रखा, थोड़ा पास लिया है। कहां पर लिया है, beyond two F, two F one है ना, ये जो टू एफ वन है इसके थोड़ा सा बियॉन्ड रख दिया, यहां पर, यहां पर, यहां पर, यहां पर। इसको मैं ये भी बोल सकता हूं between infinity and and two F one, ठीक है, यहां पर, यहां पर, यहां पर कहीं पर रख दिया। चलो तो रख लेते हैं। चलिए मैंने ऑब्जेक्ट को, वस्तु को यहां पर रख दिया। मान लो मैंने इस Lens के सामने पेन रख दिया, ये पेन का टॉप है, इसको मैंने ए नाम दे दिया, ये पेन का बॉटम है, इसको मैंने बी नाम दे दिया। अब आप लोगों को क्या करना है, देखना है इमेज कैसे बनेगी। तो कोई भी दो लाइट रे निकालो, Lens से रिफ्रैक्शन के बाद में जहां पर मिलेगी वहां पर इमेज बनेगी। तो देखो एक लाइट रे मैंने निकाली ऐसे प्रिंसिपल एक्सिस मुख्य अक्ष के समांतर ऐसे, तो आप मुझे बताओ कहां से होकर गुजरेगी ये, कहां से होकर गुजरेगी? तो आप लोग बोलेंगे सर मुख्य अक्ष के समांतर जब भी कोई प्रकाश किरण होती है ना फोकस से होकर गुजरती है, तो आप लोग बोलेंगे सर देखो यहां से होकर गुजरेगी। चलिए ठीक है, एक लाइट रे मैंने निकाली यहां से ऑप्टिकल सेंटर से, थोड़ा सा टेढ़ा हो गया, एक लाइट रे मैंने निकाली यहां से ऑप्टिकल सेंटर से, तो उसमें कोई डेविएशन होगा क्या? नहीं होगा। क्या ये वाली लाइट रे और ये वाली लाइट रे सही में मिल रही है क्या? बिल्कुल मिल रही है। तो इमेज कैसी बनेगी? रियल बनेगी। ये दोनों लाइट रे कहां पर मिल रही है? इस जगह मिल रही है, इस जगह। तो इमेज कहां पर बनेगी? F2 और 2F2 के बीच में। चलिए बताओ तो लोकेशन कहां पर होगी इमेज की? सर इमेज बनेगी बिटवीन F2 and 2F2। Nature बताइए क्या रियल बनेगी क्या? बिल्कुल। तो इमेज बनेगी रियल। रियल इमेज कौन सी होती है? वास्तविक। और रियल इमेज हमेशा इन्वर्टेड होती है। तो देखो ये जो ए बी था ना, इसका ए बना है यहां पर, ऐसे बनेगी ये इमेज, ऐसे बनेगी, उल्टी बनेगी। तो ये हो गया इसका बी, ऐसे रखा था, अब ये ए उल्टा हो गया ना, तो इमेज कैसी बनेगी? इन्वर्टेड बनेगी, इन्वर्टेड बनेगी। समझ में आ गई बात को? साइज बताइए, तो आप लोग ध्यान से देख पा रहे हो ऑब्जेक्ट हमारा थोड़ा बड़ा था, इमेज थोड़ी क्या बनी है? छोटी बनी है। आप लोगों को मैं एग्जैक्ट इसका ray diagram बनाता हूं। देखो ये रही, ऑब्जेक्ट बड़ा है, इमेज कैसी बनी है? थोड़ी छोटी बनी है आप लोगों की, है ना, आप लोग यहां पर देख पा रहे हो। तो साइज क्या है? डिमिनिश्ड, छोटा प्रतिबिंब बनेगा, छोटा प्रतिबिंब बनेगा, वस्तु से छोटा साइज का बनेगा। ओके चले आगे, चलिए बहुत बढ़िया। चलिए दोस्तों नेक्स्ट केस मैंने लिया, पहले आपने बहुत दूर अनंत पे रखा था, फिर थोड़ा पास में लेकर आया, अब आप लोग कहां पर लिया है? टू एफ वन पर। तो ऑब्जेक्ट कहां पर है? टू एफ वन पर है। तो बताइए उसकी इमेज कैसे बनेगी? तो आप ऑब्जेक्ट को, वस्तु को यहां पर रख दो कहीं पर, ठीक है, ये रही आपकी वस्तु, इस पॉइंट को नाम दे दिया ए, इस पॉइंट को नाम दे दिया मैंने बी। अगर आप लोगों को देखना है इससे इमेज कैसे बनेगी, दो लाइट रे निकालो, रिफ्रैक्शन के बाद में जहां पर मिलेगी वहां पर इमेज बनेगी। क्लियर है क्या? बताइए, तो निकाल दो यार। तो एक लाइट रे मैंने ऐसे निकाली बिल्कुल प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल, तो कहां से होके गुजरेगी ये? फोकस से होके गुजरेगी। एक लाइट रे मैंने निकाली ऑप्टिकल सेंटर से, तो उसमें कोई भी डेविएशन नहीं होगा, सीधे सीधे चली जाएगी। तो मुझे बताइए ये वाली लाइट रे और ये वाली लाइट रे मिल रही है क्या? बिल्कुल मिल रही है क्या? सही में मिल रही है? बिल्कुल। तो इमेज कैसे बनेगी? रियल। और कहां पर मिल रही है? अगर आप ध्यान से देखोगे टू एफ टू पर मिल रही है, टू एफ टू पर मिल रही है।
और साइज क्या होगा, देखो ये रहा ऑब्जेक्ट, ये बन गई ए, आ, इमेज उल्टी बनी है, और आपको पता है रियल इमेज हमेशा इन्वर्टेड होती है, आप लोग देख भी पा रहे हो उल्टी बनी है। साइज देखो, जितना ऑब्जेक्ट है उतनी ही आप लोगों को इमेज नजर आ रही होगी। तो आइए इसके बारे में लोकेशन अगर आप लोगों से पूछे इमेज की लोकेशन कहां पर है, तो आप लोग बोलेंगे टू एफ टू पर, ठीक है। इसकी नेचर बताइए, रियल इमेज बनेगी रियल, और रियल इमेज हमेशा कैसी होती है, इन्वर्टेड होती है। साइज बताइए, ना छोटा ना बड़ा, सेम साइज। कैसा होगा, सेम साइज। चले आगे, चलिए आप लोग देख सकते हो यहां पर इसका एक्चुअल ray diagram है, ठीक है। मान लो पेन से मेरा थोड़ा ऊपर नीचे हो जाता है तो मैंने आप लोगों को एग्जैक्ट भी दिखा दिया। देखो ये रहा ऑब्जेक्ट और ये रहा इमेज, सेम साइज की दोनों, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, कब कहां पर कर रहे हैं आपने, वहां पर अनंत पे रख लिया, यहां पर लिया है, टू एफ वन पर लिया है, अब कहां पर है, between F one and two F one, है ना, यानी टू एफ वन से थोड़ा सा और इधर लिया, Lens के पास में लिया, इसके और इसके बीच में कहीं पर रख दिया। चलिए मैं यहां पर रख देता हूं ऑब्जेक्ट को, यहां पर रख देता हूं। ये रही हमारी वस्तु, ये ऊपर वस्तु का जो टॉप है इसको मैंने ए बोला, ये वस्तु का जो बॉटम है इसको मैंने बी बोला। सर मैंने इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक्स से आईटीआई एएलपी की तैयारी करनी है, कुछ कीजिए सर प्लीज, समझ नहीं आ रहा। सब करेंगे, एक बार एएलपी की वैकेंसी का अनाउंसमेंट हो जाने दो, टेंशन मत लो, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, एक लाइट रे मैंने निकाली ऐसे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल, मुझे बताइए कहां से होके जाएगी ये, कहां से होके जाएगी ये, तो फोकस से होकर जाएगी। कहां से, फोकस से होकर जाएगी। एक लाइट रे मैंने निकाली ऑप्टिकल सेंटर से, तो इसमें कोई डेविएशन होगा कि नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा, ऐसे जाएगी। तो आप मुझे बताइए कि क्या ये वाली लाइट रे, ये वाली लाइट रे सही में मिल रही है? बिल्कुल सर मिल रही है, देखो मिल रही है, रियल में मिल रही है। तो इमेज कैसे बनेगी, रियल। और रियल इमेज हमेशा कैसी होती है, इन्वर्टेड होती है, उल्टी होती है। तो ये आप एक ही इमेज यहां पर बनी है ए, तो ये ऐसी बनी है इमेज उल्टी। और आपको पता है उल्टी तो बननी थी, क्यों? क्योंकि रियल इमेज हमेशा कैसी होती है, इन्वर्टेड होती है। और इमेज बनी कहां पर है, टू एफ टू के उधर, बियॉन्ड टू एफ टू, ठीक है। चलिए तो लोकेशन बताइए, लोकेशन में बोल दूं बियॉन्ड टू एफ टू, बोल दूं क्या बियॉन्ड टू एफ टू। नेचर बताइए इसकी, रियल बनी के बिल्कुल रियल, और रियल इमेज हमेशा कैसी होती है, इन्वर्टेड होती है, वास्तविक प्रतिबिंब हमेशा उल्टा होता है। साइज बताइए, तो देखिए वस्तु ये रही, इमेज कैसी बनी है, बड़ी बनी है, तो आप लोग बोलेंगे मैग्नीफाइड, मैग्नीफाइड यानी बड़ा प्रतिबिंब बना है। चले आगे, इसका आप लोग एग्जैक्ट ray diagram देख लीजिए। ये रही ऑब्जेक्ट, आप लोग देख रहे हो इमेज का क्या बनी है, बड़ी बनी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं, आपने पहले ऑब्जेक्ट को वहां पर रखा था, वहां पर, वहां पर, वहां पर, अब आप और पास लिया है, अब आप F1 पे रख रहे हो ऑब्जेक्ट को, कहां पर रख रहे हो, F1 को। चलिए ठीक है, यानी फोकस पे आप लोग वस्तु को रख रहे हो, तो लीजिए ये रही वस्तु, आपने रख दी फोकस पे, ये वस्तु का टॉप ए पॉइंट, ये आप लोग का बी पॉइंट, ठीक है। कोई दो लाइटें निकालो, Lens से गुजरने के बाद में जहां पर मिलेगी वहां पर इमेज बनेगी। ओके, और देखिए आप लोगों को पता है science Magnet की तरफ से चैनल आ चुका है नाइन्थ और टेंथ क्लास वाले बच्चों के लिए, तो आप सर्च करिएगा यूट्यूब पे science magnet class nine and ten और चैनल को Subscribe कर लीजिए। रोज शाम को चार बजे क्लास होती है। कल हम लोग दसवीं क्लास का पहला चैप्टर पढ़ेंगे, केमिकल रिएक्शन, ठीक है। चलिए तो दोस्तों एक लाइट रे मैंने निकाली ऐसे, तो देखो प्लीज मेरी बात को आप लोग ध्यान से समझिए। एक लाइट रे निकाली प्रिंसिपल एक्सिस मुख्य अक्ष के समांतर, तो ये कहां से होके जाएगी, कहां से होके जाएगी, ये जाएगी फोकस से होके जाएगी, समझ में आ गई। एक लाइट रे निकाली मैंने ऑप्टिकल सेंटर से, तो इसमें कोई डेविएशन होगा क्या? नहीं होगा सर, नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा, सीधे सीधे निकल जाएगी। तो आप मुझे बताइए कि क्या ये वाली लाइट रे और ये वाली लाइट रे कहीं पर मिल रही है क्या? बिल्कुल मिल रही है। तो इमेज कैसे बनेगी? रियल। देखो इसका, अरे मैंने गलती कर दी क्या, अपन ने ray diagram गलत बना लिया क्या? देखो I am sorry, I am sorry, ray diagram देखो मैं बोल रहा हूँ ना, इसलिए मैं एक्चुअल ray diagram लेकर आया हूँ। देखो वस्तु को पहले सीधे बना लो, वस्तु अपनी टेढ़ी बन रही है। चलिए देखो आप लोगों ने ऑब्जेक्ट को यहां पर रख दिया, फोकस पे रख दिया, ठीक है। ये रही आप लोगों का ऑब्जेक्ट यानी वस्तु। इससे एक लाइट रे निकाली प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल, मुख्य अक्ष के समांतर, कहां से होकर जाएगी ये? ये फोकस से होकर जाएगी। और एक लाइट रे मैंने निकाली ऑप्टिकल सेंटर से, तो इसमें कोई विचलन होगा क्या? नहीं होगा। तो आप लोग ध्यान से देखोगे ना तो ये वाली लाइट रे और ये वाली लाइट रे मिल नहीं रही है, एक दूसरे के पैरेलल है, पैरेलल है। तो हम लोग क्या बोलते हैं, कोई भी दो पैरेलल लाइन कहां पर जाके मिलती है? इंफिनिटी पे। तो हम लोग बोलो इंफिनिटी पे जाके मिलेगी, अनंत पे जाके मिलेगी, अनंत पे जाके। तो इमेज कैसी बनेगी? जब अनंत पे जाके मिलेगी बहुत बड़ी बनेगी। और इमेज कैसी बनेगी? इन्वर्टेड बनेगी। और इन्वर्टेड इमेज कौन सी होती है? रियल इमेज होती है, ठीक है। तो लोकेशन बताओ, आप लोग बोलेंगे सर इंफिनिटी पर बनेगी इमेज, समझ में आ गई। नेचर बताइए, रियल बनेगी, रियल, रियल वास्तविक। और रियल इमेज हमेशा कैसी होती है? इन्वर्टेड होती है। साइज बताओ sir, highly magnified, highly magnified image बनेगी। आप लोग देख लीजिए यहां पर, देखो ये वाली लाइट रे और ये वाली लाइट रे कहीं पर मिल रही है क्या सर? दोनों पैरेलल बहुत दूर जाके अनंत पे जाके कहीं पर मिलेगी। चले आगे, ठीक है। नेक्स्ट हम हम लोग बात करते हैं F1 और O के बीच में, यानी प्रकाशीय केंद्र और फोकस के बीच में अगर किसी वस्तु को रखोगे तो इससे बनने वाला प्रतिबिंब कहां पर बनेगा, कहां बनेगा? तो कोई दो लाइट रे निकाल दो, एक लाइट रे निकाली मैंने बिल्कुल प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल, तो कहां से होके जाएगी ये, कहां से होके जाएगी? फोकस से होके जाएगी। समझ में आ गई, सही है ना ray diagram? ठीक है। एक लाइट रे मैंने निकाली यहां से ऑप्टिकल सेंटर से, तो जब ऑप्टिकल सेंटर से कोई निकालोगे तो उसमें कोई डेविएशन होगा क्या? नहीं होगा, ठीक है। तो ये लाइट रे दोस्तों ऐसी होगी, इनके बीच में गैप बढ़ता जा रहा है। तो आप लोग बोलेंगे सर कहीं पर मिलेगी ही नहीं, बट अगर मैं इसको पीछे की ओर एक्सटेंड करूं, अगर मैं इसको पीछे की ओर एक्सटेंड करूं, देखो इस वाले डायग्राम में देखो, देखो ये आप लोगों का ऑब्जेक्ट था, वस्तु था, इससे आपने कोई दो प्रकाश किरण निकाली, एक निकाली मुख्य अक्ष के समांतर जो कि फोकस से होके गई, एक निकाली इस ऑप्टिकल सेंटर से जिसमें कोई भी डेविएशन नहीं हुआ। क्या ये और ये कहीं पर मिलेगी क्या? नहीं, इनके बीच का तो गैप बढ़ता जा रहा है। बट जब आप लोग इनको पीछे की ओर एक्सटेंड करोगे, जब इसको पीछे की ओर एक्सटेंड करोगे तो ये कहीं पर मिलती हुई प्रतीत हो रही है क्या?
हो रही है ना, तो इमेज क्या रियल है क्या? नहीं, वर्चुअल है, आभास है, आभासी प्रतिबिंब। ऐसा आभास हो रहा है कि पीछे जाके कहीं पर मिलेगी, बट एक्चुअल में तो नहीं मिल रही ना। तो इमेज कैसी बनेगी? वर्चुअल बनेगी। और आप लोगों को पता है वर्चुअल इमेज जो होती है आभासी प्रतिबिंब हमेशा सीधा होता है, तो प्रतिबिंब कैसा बन रहा है? सीधा ही बन रहा है। और कैसा बन रहा है? बड़ा बन रहा है। तो अगर मैं आप लोगों से पूछूं इसकी नेचर, इसकी नेचर हो जाएगी वर्चुअल इमेज, आभासी प्रतिबिंब। आभासी प्रतिबिंब हमेशा सीधा होता है। साइज की बात करें दोस्तों मैग्नीफाइड, और लोकेशन बताओ तो Lens के जिस तरफ आपने ऑब्जेक्ट को रखा था, वस्तु को, Lens के उसी साइड कहां पर बन गई? इमेज बन गई। तो लोकेशन पूछे तो आप लोग बोलेंगे same size as object, sorry same side as object, मतलब ऑब्जेक्ट Lens के जिस साइड में उसी साइड में इमेज बन गई। अभी तक जितने भी केस थे इमेज यहां पर बन रही थी। तो ये आप लोगों का Convex Lens का पूरा हुआ कार्यक्रम। अब हम लोग बात करेंगे Concave Lens यानी अवतल Lens की। तो इससे image formation समझने के लिए पहले इसके भी आप लोगों को रूल समझने पड़ेंगे। इसका रूल क्या है? सिंपल सा है, जब भी कोई लाइट रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आएगी तो कुछ इस प्रकार इसका डाइवर्जन होगा कि आप लोगों को लगेगा कि कहां से होकर आ रही है, फोकस से होकर आ रही है। या इसको पीछे एक्सटेंड करोगे ना, फोकस से आती हुई नजर आएगी। ऐसे समझो कोई लाइट रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आई तो जब इसका रिफ्रैक्शन हुआ, अपवर्तन हुआ, तो कुछ इस प्रकार जाएगी कि आप लोगों को पीछे एक्सटेंड करने पर ये फोकस पे मिलती हुई नजर आएगी। ठीक है, ये पहला रूल हो गया। सेकंड रूल क्या है, अगर कोई लाइट रे फोकस की ओर आ रही है, फोकस की ओर आ रही है, देखो फोकस की ओर आ रही है ना, अगर फोकस की ओर आ रही है तो Lens से गुजरने के बाद में प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाएगी। ओके, सिंपल है। चलिए थर्ड रूल क्या है, अगर कोई Convex Lens के ऑप्टिकल सेंटर से गुजरेगी ना कोई लाइट रे, तो उसमें कोई डेविएशन नहीं होगा, सीधे सीधे निकल जाएगी। अगर कोई लाइट रे ऑप्टिकल सेंटर से होकर गुजरेगी तो उसमें कोई भी डेविएशन नहीं होता, सीधे सीधे निकल जाएगी। तो चलो आ जाइए अब image formation समझ लेते हैं Concave Lens से। पहला केस क्या है, when object is placed at infinity. आपने वस्तु को कहां पर रखा है? बहुत दूर रखा है, इंफिनिटी पे रखा है, बहुत दूर रखा है। चलो रख लेते हैं बहुत दूर, रख लेते हैं बहुत दूर, क्या दिक्कत है। ठीक है, बहुत दूर रखा है, चलो रख लेते हैं, ये रहा बहुत दूर। तो जब भी आप लोगों को मैंने बताया है अगर इंफिनिटी पे कोई ऑब्जेक्ट होता है ना, उससे आती हुई लाइट रे पैरेलल आती है। ठीक है, तो ठीक है, ये कोई लाइट रे आई, ठीक है, ये कोई दूसरी लाइट रे आई, तो मुझे बताइए कैसे होके जाएगी ये। तो जब भी Concave Lens अवतल Lens से मुख्य अक्ष के समांतर जब कोई प्रकाश किरणें आती है तो ये कुछ इस प्रकार डाइवर्ज होती है कि आप लोगों को लगेगा फोकस होती हुई आ रही है। ठीक है, ठीक है, ये मतलब कुछ ऐसे डाइवर्ज होगी। तो क्या ये और ये कहीं पर मिल रही कि नहीं? बट जब आप लोग इसको पीछे एक्सटेंड करोगे तो आप लोगों को पता है ये फोकस से आती हुई नजर आएगी। तो मतलब कुल मिला के ये मिलेगी कहां पर? फोकस पे। तो इमेज कहां पर बनेगी? लोकेशन बताओ, फोकस पर बनेगी। कहां पर? फोकस पर। नेचर बताइए, क्या सही में मिल रही क्या ये वाली रे और ये वाली रे सही में मिल रही कि नहीं? पीछे एक्सटेंड करने पर मिलती हुई प्रतीत हो रही। तो नेचर बताओ, वर्चुअल इमेज बनेगी।
आभासी प्रतिबिंब बनेगा। साइज बताओ, बहुत चुन्नू सी, देखो ऑब्जेक्ट कितना था, इमेज देखो कितनी चुन्नू सी बनी, तो साइज क्या है, diminished, highly diminished, H D लिख देता हूं मैं, H D, H D high definition मत समझना, हाईली डिमिनिश्ड, बहुत छोटा, ठीक है। चलिए दोस्तों, इसमें दो ही केस बनते हैं, एक तो वस्तु को आप लोग अनंत पे रख लो, दूसरा अनंत और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में कहीं पर भी रख लो, यहां पर, यहां पर, यहां पर, यहां पर, जहां पर आपको रखना है वहां पर रख लो, जहां पर आपको रखना है। चलिए मैं रख लेता हूं, यहां पर रख लेता हूं, मान लो इंफिनिटी और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में कहीं पर भी रख लो, उसके लिए कॉमन एक ही सब जगह एक ही रिजल्ट आएगा। तो ये पॉइंट है ए, ये पॉइंट है बी। तो एक लाइट रे निकाली मैंने प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल, तो मुझे बताइए ये कैसे जाएगी? तो सर ये कुछ इस प्रकार से डाइवर्ज होगी कि हम लोगों को कहां से जाती हुई नजर आएगी, फोकस होती हुई नजर आएगी। एक लाइट रे मैंने निकाली ऑप्टिकल सेंटर से, तो इसमें कोई डेविएशन होगा क्या? नहीं होगा। तो मुझे बताओ ये वाली रे और ये वाली रे कहीं पर मिल रही कि नहीं मिल रही? बट जब आप लोग इसको पीछे की ओर एक्सटेंड करोगे, है ना, जब आप लोग इसको पीछे की ओर एक्सटेंड करोगे तो आपको मिलती हुई नजर आ रही ना ये। तो इमेज कहां पर बनी? एफ यानी एफ वन और ओ के बीच में बनी। तो चलो जल्दी से बताओ, लोकेशन बताओ between F one and O. Nature बताइए कि ये वाली रे ये वाली रे सही में मिल रही थी कि नहीं, लेकिन पीछे की ओर एक्सटेंड करा तब मिली। तो नेचर बताइए वर्चुअल इमेज यानी आभासी प्रतिबिंब। साइज बताइए, देखो ऑब्जेक्ट कितना बड़ा था, इमेज कितनी बनी, छोटी बनी, छोटी बनी है ना। साइज बताओ डिमिनिश्ड बनी। तो आप लोगों ने एक चीज नोट करी होगी, Convex Lens से दोनों टाइप की इमेज बन रही थी, रियल भी वर्चुअल भी, वास्तविक भी आभासी। बट यहां पर जो आप लोगों का Concave Lens है उसके द्वारा केवल एक ही इमेज बन पाई, कौन सी? केवल वर्चुअल इमेज। ऑब्जेक्ट को कहीं पर भी रखो। क्लियर है क्या? ओके, तो ये आप लोगों का पूरा कंप्लीट हो गया। दोस्तों जितने जो भी science Magnet नाइन टेन के आपके छोटे भाई बहन हैं उनको बताइए science Magnet की ओर से एक चैनल स्टार्ट हो चुका है, science magnet class nine and ten, जाके आप भी Subscribe कर लो, सर्च करो और Subscribe करो, छोटे बच्चों को भी बताइए। और दोस्तों आप लोगों को पता है सभी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए कंप्लीट science का बैच आ चुका है। यहाँ पर चारों चीजें चल रही है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, एनवायरमेंट, बहुत बेहतरीन तरीके से यहाँ पर आप लोगों को हर टॉपिक डिटेल में करवाया जा रहा है। फ्री चैप्टर वाइज टेस्ट मिलेंगे आप लोगों को, जैसे चैप्टर खत्म हुआ टेस्ट जो टेस्ट जो जैसे साउंड हो गया, साउंड का टेस्ट जाके अब अटेंड कर लो, साउंड आप लोगों का अपलोड हो गया टेस्ट, ठीक है। इस टेस्ट सीरीज को आप लोग अलग से लेना चाहते हो तो टू नाइनटी नाइन इसकी प्राइस है, ठीक है। लेकिन आप लोग जब ये कोर्स लेंगे उसके साथ में आपको मिल जाएगा। कंटेंट बाइलैंग्वेज है, हर क्लास की आप लोगों को प्रिंटेबल PDF मिलेगी, एक साल की आप लोगों को वैलिडिटी है, ठीक है। ज्वाइन कैसे करना है, प्ले स्टोर पे जाइए, science Magnet ऐप इंस्टॉल करिए, जो कोर्स वाला सेक्शन है इस पे क्लिक करेंगे तो ये विंडो खुल जाएगी, तो इस पे बाय नाउ का ऑप्शन आएगा, इसको कर लीजिए और अपनी तैयारी को बेहतरीन तरीके से कंटिन्यू करिए, ठीक है। तो वीडियो को दोस्तों लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल Subscribe कर लीजिए, जिससे हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। ओके, चलिए bye bye, thank you so much.